खबर है कि अपने घाटे को कम करने के लिए बीसीसीआई अपने कर्मियों की छटनी कर सकता है और उनकी सैलरी में कटौती भी कर सकता है। बोर्ड के एक अधिकारी के अनुसार हमने अब तक salarycut पर चर्चा नहीं की है, लेकिन हम अपनी अगली मीटिंग में इस मुद्दे पर बात करेंगे कि इससे हम कितना कवर कर सकते हैं। सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम मामला, हम फैसला लेंगे, लेकिन इतना करीब करीब तय है कि वेतन कटौती और छटनी ज़रूर होगी। इससे पहले बोर्ड के कोषाध्यक्ष अरुण धूमल ने संकेत दिए थे कि आईपीएल के तेरहवें सीजन पर काफ़ी कुछ निर्भर है, क्योंकि इसमें काफ़ी पैसा दाव पर है। वैसे भी पिछला title sponsor हटने और नया आने पर बीसीसीआई का करोड़ों का नुकसान हुआ है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बोर्ड सैलरी कटौती कर चुके हैं। बीसीसीआई अधिकारी ने कहा है कि अब काफ़ी कुछ आईपीएल की सफलता पर निर्भर करता है। इस बार title sponsor में भी 200 करोड़ रुपए से अधिक की कमी आई है। ऐसे में देखेंगे कैसे नुकसान को कम से कम किया जा सकता है। इसके पहले क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, वेस्टइंडीज और न्यूजीलैंड बोर्ड ने खिलाड़ियों और स्टाफ के वेतन में कटौती की है। बीसीसीआई के कोषाध्यक्ष अरुण धूमल पहले ही कह चुके हैं कि कर्मचारियों और अधिकारियों के खर्चों में कटौती का काम शुरू कर दिया गया है। जहां भी खर्चों में कटौती की गुंजाइश होगी वहां कटौती की जाएगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।